नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल MBSpeaks पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सभी का खैर मकदम करती हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि karnataka में एक नई मुसीबत बनी हुई है। karnataka के नए मुख्यमंत्री के नाम पर आज मोहर भी लग सकती है। ये मीटिंग जो है शाम को सात बजे होने वाली है। बेंगलुरु के कैपिटल होटल में भाजपा विधायक दल की बैठक बुलाई गई है और इस बैठक में नए मुख्यमंत्री का नाम भी तय हो सकता है और yediyurappa ही नए मुख्यमंत्री के नाम का प्रस्ताव भी रख सकते हैं, ऐसा भी कहा जा रहा है। उनके इस्तीफे के बाद से ही राज्य के गृह मंत्री बसवराज बोम्मई और खनन मंत्री एम आर निरानी को नया सीएम बनाए जाने की चर्चा है। बैठक में karnataka में विधायक दल की बैठक के लिए केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और जी किशन रेड्डी को पर्यवेक्षक यानी ऑब्जर्वर बनाया गया है। इन्हीं की अगुवाई में बेंगलुरु में विधायक दल की बैठक होगी, जिसमें मंत्री के नाम का ऐलान होगा। मैं आपको बता दूं कि सोमवार को yediyurappa अपना इस्तीफा दे चुके हैं और इसी दिन राज्य में भाजपा सरकार के दो साल भी पूरे हो गए हैं। इसी के साथ नए सीएम के दावेदारों की चर्चा होने लगी है और नया मुख्यमंत्री लिंगायत समुदाय से विधायकों में से एक होगा, ये भी कहा जा रहा है। इसी हिसाब से karnataka के गृह मंत्री बसवराज बोम्मई और खनन मंत्री एम आर निरानी सबसे बड़े दावेदार हैं। yediyurappa भी लिंगायत समुदाय से आते हैं और ये समुदाय उन्नीस सौ नब्बे से भाजपा का समर्थक रहा है। karnataka की आबादी में इसका हिस्सा लगभग लगभग सत्रह परसेंट है और देश की दो हज़ार चौबीस विधानसभा सीटों में से नब्बे में से सौ सीटों पर लिंगायतों का ही दबदबा है। इस वजह से नया मुख्यमंत्री इस समुदाय से चुनना भाजपा के लिए मजबूरी के साथ साथ काफी अच्छा भी रहेगा। yediyurappa यद्यपि सबसे पहले बारह नंबर बारह नवंबर दो हज़ार सात को karnataka के मुख्यमंत्री बने, लेकिन महज सात दिन के बाद ही उन्नीस नवंबर दो हज़ार सात को ही उन्होंने इस्तीफा दे दिया। इसके बाद तीस मई को फिर तीस मई दो हज़ार आठ को फिर से वो मुख्यमंत्री बने और भ्रष्टाचार के गंभीर आरोपों के चलते उन्हें चार अगस्त दो हज़ार ग्यारह को इस्तीफा देना पड़ा। तीसरी बार सत्रह मई दो हज़ार अठारह को मुख्यमंत्री बनते हैं yediyurappa जी और महज छह दिन के बाद ही उनको इस्तीफा देना पड़ा तेईस मई दो हज़ार अठारह को। चौथी बार छब्बीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को मुख्यमंत्री बने और ठीक दो साल के बाद उन्होंने इस्तीफा दिया। karnataka में दो हज़ार तेईस में विधानसभा चुनाव होने हैं और yediyurappa की लिंगायत समुदाय पर काफी मजबूत पकड़ है। ऐसे में उनके इस्तीफे के बाद भाजपा के लिए सबसे बड़ी चुनौती है कि इस समुदाय को कैसे साधा जाए। बीते दिन ही विभिन्न लिंगायत मठों के सौ से अधिक संतों ने yediyurappa से मुलाकात कर उन्हें समर्थन देने की पेशकश की थी और संतों ने भाजपा को चेतावनी दी अगर उन्हें हटाया गया तो उसके परिणाम भी भुगतने पड़ेंगे। खैर, शाम को जो मीटिंग होने वाली है उसमें ये पता चलेगा कि karnataka का नया सीएम कौन है। तब तक के लिए इतना ही और फिर मिलते हैं नए अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।